कानपुर से मुंबई तक का सफर तो बहुत ही अच्छा था लेकिन कुछ उतार चड़ाओ तो होते ही हैं जिन्दगी में उतार चड़ाओ होते हैं तो कानपुर के सफर में भी उतार चड़ाओ थे लेकिन उन सब को पार करते हुए जिन्दगी मुझे आज यहां लाके खड़ और में बहुत खुश हूँ, आज मेरे लिए बहुत एमोशनल दिन है, जो मैं बनना चाहता था, वो मैं बना, चार साल पहले जब अचानक से जिन्दगी ने टर्न लिया, और कहते हैं ना कि फ्लो के साथ जिन्दगी कई बार जीना पड़ता है, और मैं फ्लो के साथ खड़ा हूँ, देखे, को स्टार के साथ कमिस्ट्री तो मैं कहूंगा कि शुरू शुरू में तो चुकि यह मेरी पहली फिल्म है, तो कहीं न कहीं एक जिजग थी, लेकिन उसके बाद जैसे ही हम लोग यूनिट में एक दूसरे के साथ इंवाल हुए, एक फैमिली का महौल हुआ, फिर हमने इतना इंजोई कि इस फिल्म को करते वक्त कि मदुरिमा के साथ तो मेरी ऐसी बांडिंग हो गई है कि ऐसा लगता है कि इस फिल्म से पहले भी हम कई सालों से एक दूसरे को जानते हैं, और यूविका ने बहुत बहुत अच्छा साथ निभाया हमारा, और के साथ भी हमारी बहुत अच्छी दोस्ती हुई, उसके साथ किये हुए सीन्स जो है, यूविका के साथ बच्पन की दोस्ती का दिखाई गई है इस फिल्म में, और वही लगा मुझे कि शायद कोई बच्पन की बिछडवी दोस्त है, हलो गाईज, यूर वाचिंग मुई इस एड़ इस रॉकिंग